Bhoomandal में आप सभी का स्वागत करता हूँ। आज बात करते हैं Arthropod के बारे में, एक ऐसा जानवर जिसके आंतरिक समर्थन के लिए हड्डियों की कमी होती है या ये बिना हड्डी के होते हैं, ऐसा कह सकते हैं। इन जानवरों के बाह्य कंकाल होते हैं और उन्हें अकशेरुकी माना जाता है। इन अकशेरुकी जीवों के शरीर खंडित होते हैं और काइटिन से बने होते हैं। काइटिन एक बायोपॉलीमर है जो इनके बाह्य कंकाल का निर्माण करता है। उनके शरीर खंडित होते हैं और जोड़ों के साथ जुड़े होते हैं। इन सभी जोड़ों को उपांगों के नाम से जाना जाता है। Arthropod की दस लाख से अधिक प्रजातियां हैं, जो पशु साम्राज्य का सबसे बड़ा संघ है। Arthropod प्रजाति के आधार पर भूमि और पानी में रहने वाली अनेक प्रजातियों में पाए जाते हैं। सबसे पहला ज्ञात Arthropod ट्रिलोबाइट्स है। जीवाश्म समुद्री Arthropod का एक प्राचीन परिवार। वे लगभग दो सौ इक्यावन मिलियन वर्ष पहले पर्मियन ट्राइसिक काल के दौरान विलुप्त हो गए थे। प्रत्येक ट्रिलोबाइट्स में कठोर कवच और पिछला शरीर खंडित और तीन भागों में विभाजित होता है, जिन्हें लोब के रूप में जाना जाता है। Arthropod के सामान्य उदाहरणों में कीड़े, अर्चिन, क्रस्टेशियंस और मीरियापोड शामिल है। इनकी विभिन्न प्रजातियां हैं और सभी दिखने में अलग अलग है। जैसे कि यह है लेडीबग, एक गुंबददार पीठ वाला छोटा सा कीड़ा जो आमतौर पर काले धब्बों के साथ लाल या पीले रंग में भी हो सकता है। इसे तो आप जानते ही हैं, खूबसूरत कीड़ा जिसे हम तितली के नाम से जानते हैं। तितली एक छोटा सा कीड़ा है जो उड़ सकता है, जिसके दो पंख होते हैं। शरीर तीन भागों में बटा होता है, सिर, शरीर और पूंछ, दो एंटीना के साथ, छह पैरों के साथ। तितली दुनिया का सबसे खूबसूरत कीड़ों में से एक माना जाता है। मधुमक्खियां ततैया और चींटियों से निकटता से संबंधित पंख वाला कीड़ा है जो अपने मीठे शहद के लिए जाना जाता है। स्पाइडर्स, जिस पर काफी सारी डरावनी पिक्चर बनी होती है, जल स्रोतों को छोड़कर मकड़ियां हर आवास में रह सकती है। बिच्छू के बाह्य कंकाल में कुछ रसायन होते हैं जो पराबैंगनी प्रकाश पड़ने पर चमकने लगते हैं। यह उन्हें शिकार के दौरान रात में एक दूसरे का पता लगाने में मदद करते हैं। साथ ही ऐसा माना जाता है कि यह उन्हें धूप से भी बचाता है। बीटल्स आमतौर पर दर्जनों या सैकड़ों अंडे देते हैं, फिर भी अधिकांश बीटल केवल एक वर्ष तक ही जीवित रहते हैं और वे बहुत अच्छी तरह से नहीं देख सकते हैं, इसीलिए वे फेरोमोन, ध्वनि या कंपन का उपयोग करके संवाद करते हैं। इसे कहते हैं श्रिम्प। दुनिया भर में श्रिम्प की हजारों प्रजातियां हैं। आकार प्रजातियों के अनुसार काफी भिन्न होता है और वे बहुत उत्कृष्ट तैराक होते हैं। अभी आप देख रहे हैं लॉबस्टर। लॉबस्टर को कभी गरीबों की मुर्गी कहा जाता था। औपनिवेशिक काल के दौरान इसे सूअरों और बकरियों को खिलाया जाता था और केवल गरीब लोग ही खाते थे। क्रैब्स केकड़े के नाम से जानते हैं। दुनिया भर में केकड़े की चार हजार पाँच सौ से अधिक प्रजातियां पाई जाती है। इसे कहते हैं माइट्स। वे गद्दों और कालीनों में रहना पसंद करते हैं और वे अधिकतर हानिकारक होते हैं।
सेंटीपेड्स, जिसे रात का उल्लू कहते हैं, भले ही वे मांसाहारी होते हैं पर आम धारणाओं के विपरीत सेंटीपीड खतरनाक नहीं होते हैं। सेंटीपीड्स देख लिया, अब देखते हैं मिलीपीड्स। अधिकांश प्रजातियां काले या भूरे रंग में पाई जाती है, जबकि कुछ प्रजातियां रंगीन भी पाई जाती है। चमकीले रंग की प्रजातियां आमतौर पर जहरीली होती है। क्रिल, वे व्यक्तिगत रूप से छोटे होते हैं लेकिन सामूहिक रूप से वे काफी शक्तिशाली हैं। उनके पास एक विशाल भौगोलिक सीमा है और उनके पास सुपर झुंड होते हैं जो अंतरिक्ष से भी देखे जा सकते हैं। तो देख लीजिए बर्नाकल, नहीं नहीं ये नहीं, ये है बर्नाकल। बर्नाकल पृथ्वी पर सबसे पुराने जीवित प्राणियों में से एक है और दुनिया भर के महासागरों में पाए जाते हैं। यह एक छोटा सा क्रस्टेशियन है जो चट्टानों, समुद्री दीवारों, नावों, मलबे, भूमि संरचना और अन्य समुद्री जानवरों जैसे कि समुद्री कछुए, सांप, लॉबस्टर, केकड़े और व्हेल की कठोर सतहों से चिपक जाते हैं। Arthropod की विशेषताओं के बारे में बात की जाए तो Arthropod द्विपक्षीय रूप से सममित होते हैं, जिसका अर्थ है कि उनके शरीर पर दो मेल खाने वाली भुजाएं होती है। उनके पास एक उदर तंत्रिका होती है जो उनकी रीढ़ की हड्डी के बजाय उनके शरीर के सामने की ओर चलाता है। रक्त के बजाय उनके शरीर में एक तरल पदार्थ होता है जिसे हेमोलिम्फ के नाम से जाना जाता है। पुस्तक फेफड़ा कुछ वायु श्वास लेने वाले अर्चिन आर्थ्रोपोड्स जैसे कि बिच्छू और मकड़ियों में पाए जाने वाले श्वसन अंग का नाम है। प्रत्येक पुस्तक फेफड़े में पतली प्लेटों की एक श्रृंखला होती है जो अत्यंत संवहनी होती है, यानी प्रचुर मात्रा में रक्त की आपूर्ति की जाती है और पुस्तक के पन्नों की तरह एक दूसरे के संबंध में व्यवस्थित होती है, जिस वजह से उसका नाम पड़ा है पुस्तक फेफड़ा। जलीय Arthropod पानी में ऑक्सीजन और अवशोषित करने वाले गिल्स का उपयोग करके सांस लेते हैं। वे तैरना, बिल खोदना, चढ़ना, धक्का देना, उड़ना और चढ़ना अपनी गति के मुख्य रूप में आगे बढ़ते हैं। कुछ प्राणी कई प्रकार की गति से चलते हैं, जैसे कि तितलियां जो चढ़ सकती है, चलती है और उड़ती है। अधिकांश Arthropod अपने खंडीय उपांगों के माध्यम से चलते हैं और एक्सोस्केलेटन और मांसपेशियों जो उनके कंकाल के अंदर से जुड़ी होती है, एक लीवर प्रणाली के रूप में एक साथ कार्य करती है, जैसा कि रीढ़ वाले जीवों में भी होता है। चलिए कुछ उदाहरण देख लेते हैं। साइनिडे टेंटाटोमोइड बग का एक परिवार है जिसे बिल बनाने वाले कीड़े जैसे सामान्य नाम से जाना जाता है। जैसे कि सामान्य नाम से पता चलता है, समूह के कई सदस्य भूमिगत जीवन शैली जीते हैं, अपने सिर और अगले पैरों का उपयोग करके मिट्टी को खोदते हैं और अंदर दब जाते हैं। संभोग सीजन के दौरान बाहर निकलते हैं और मिट्टी में अपने अंडे देते हैं। अधिकांश Arthropod में अधिक सघन शरीर और कम संख्या में पैर विकसित हुए हैं। चलने में उपयोग किए जाने वाले पैरों की संख्या पिल बग जिसे स्थलीय क्रस्टेशियंस कहते हैं, जिसमें सात जोड़ी पैर होते हैं। झींगा और केकड़ों में चार या पांच जोड़ी पैर होते हैं। अर्चिंट में चार जोड़ी पैर होते हैं और कीड़ों में तीन जोड़ी से अधिक पैर नहीं होते हैं।
Bhoomandal को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं आपको video कैसा लगा। अगर आप किसी जीव के बारे में जानना चाहते हो तो यहाँ पे जरूर बताएं, हम कोशिश करेंगे कि उसके बारे में भी video जरूर बनाएंगे। आपने जो भी प्यार दिया है उसके लिए मैं काफी आभारी हूँ।
Thank you.